हेलो फ्रेंड, आज के इस सेशन में हम मिनरल आइडेंटिफिकेशन ट्रिक 2 के बारे में बताएँगे। यहाँ पे सारे ऑप्टिकल मिनरलोजिकल प्रॉपर्टी के बारे में हमारा डिस्कशन होगा दोस्तों। मिनरल को देख के, मिनरल के कंपोजिशन को देख के दोस्तों आप कैसे मिनरल का प्रॉपर्टी निकाल सकते हो, यहाँ का दोस्तों आज इस क्लास में हम सिखाएँगे आपको। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। जनरली जितने भी ऑप्टिकल प्रॉपर्टी मिनरल होते हैं, पहला क्या होता है दोस्तों, प्लियोकोरिज्म। प्लियोकोरिज्म आपका, उसके बाद दोस्तों रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, क्योंकि आपको दोस्तों कुछ मिनरल का कंपोजिशन देख के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ढूंढना पड़ सकता है, क्योंकि आप जो भी याद नहीं रखे होंगे कभी ना कभी एग्जाम में पूछ लेता है। ओके, तो उसके बारे में अगर आप डायरेक्टली सटीक आंसर देने चाहते हो तो ये ट्रिक आपके बहुत काम में आएँगे। अबाउट 80% मिनरल पे आपको ये बहुत सारा हेल्प करेगा दोस्तों। Okay, refractive index, relief, interference colour, interference colour, extinction. Okay, pleochroism, refractive index, relief, interference colour, extinction, isotropism दोस्तों, बायरेफ्रिंजेस। ये दोस्तों आपका मैक्सिमम कोई भी मिनरल पे दोस्तों ये सारे ऑप्टिकल प्रॉपर्टी को देखा जाता है। आपको दोस्तों एक कुछ नहीं दिया होगा, एक मिनरल कंपोजिशन दिया होगा। ओके, अगर किसी का भी मिनरल कंपोजिशन आपको पता लग गया, ओके, कोई भी मिनरल का अगर मिनरल कंपोजिशन आपको पता लग गया तो आप, उसका आप सारे प्रॉपर्टी आप निकाल सकते हो। यही है दोस्तों इस क्लास का मकसद। तो आपको मतलब कि सभी मिनरल प्रॉपर्टी, सभी ऑप्टिकल प्रॉपर्टी, सभी फिजिकल प्रॉपर्टी दोस्तों यहाँ पे याद रखना नहीं पड़ेगा अगर ये ट्रिक आप समझ जाते हो तो। ओके, तो चलिए दोस्तों हम प्लियोकोरिज्म। जनरली जितने भी दुनिया में ऑप्टिकल प्रॉपर्टी होते हैं वहां पे दोस्तों दो टाइप के मिनरल देखने को मिलता है। एक मिनरल होता है आइसोट्रोपिक, दूसरा मिनरल होता है आपका अनआइसोट्रोपिक। दोस्तों कभी भी अनआइसो कभी भी आइसोट्रोपिक मिनरल पे आपको प्लियोकोरिज्म नहीं दिखेगा। आइसोट्रोपिक मिनरल पे नो प्लियोकोरिज्म, लेकिन आपको अनआइसोट्रोपिक मिनरल पे दोस्तों प्लियोकोरिज्म देखने को मिलेगा। कोई भी मतलब कि दुनिया में सभी अनआइसोट्रोपिक मिनरल पे प्लियोकोरिज्म दिखा, दिखाता है जनरली। जो कुछ मिनरल पे वीक प्लियोकोरिज्म दिखाता है जो कि आपको पता ही नहीं चलता है, वीक प्लियोकोरिज्म। और कोई कोई मिनरल पे दोस्तों स्ट्रांगली प्लियोकोरिक दिखाता है जो कि आप इजीली स्टडी कर पाते हो, स्ट्रांगली प्लियोकोरिक।
दोस्तों प्लियोक्रोइज्म प्रॉपर्टी क्या है? जब आप एक अनाइसोट्रोपिक मिनरल को स्टेज पे रोटेट करते हो, जब कोई भी अनाइसोट्रोपिक मिनरल को दोस्तों स्टेज पे रोटेट करते हो तो इसका दोस्तों कलर चेंज हो जाता है। In plane polarise light. Plane polarise light में अगर अनाइसोट्रोपिक मिनरल का कलर थोड़ा चेंज हो जाता है तो दोस्तों उसको प्लियोक्रोइज्म बोलते हैं। आइसोट्रोपिक में क्यों नहीं होता दोस्तों? क्योंकि हर दिशाओं पे दोस्तों जो कलर ऑब्जर्वेशन होता है इक्वल होता है यहाँ पे, लेकिन अनाइसोट्रोपिक में दोस्तों अनइक्वल होता है। अनइक्वल के कारण different type of colour absorption होगा और डिफरेंट डिफरेंट कलर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो जहाँ पे दोस्तों बहुत ही आसानी से कलर देखने को मिल रहा है उसको हम स्ट्रांगली प्लियोक्रोइज्म बोलते हैं। और जहाँ पे दोस्तों कलर थोड़ा पहचानने में नहीं आ रहा है और कलर चेंजेस जहाँ पे होते हैं दोस्तों पहचानने में नहीं आ रहा है, तो दोस्तों उसको हम वीक प्लियोक्रोइज्म बोलते हैं। और कभी-कभी इसको हम, हमें पता भी नहीं लगता, बहुत सारे अनाइसोट्रोपिक मिनरल पे वीक या नो प्लियोक्रोइज्म लिख देते हैं क्योंकि हमें पता ही नहीं लगता। लेकिन कुछ मिनरल होते हैं जिसका कंपोजिशन अगर एन ए रिच रहा, जिसका कंपोजिशन अगर एन ए रिच रहा, एफ ई रिच रहा, तो दोस्तों वहाँ पे प्लियोक्रोइज्म आपको आसानी से दिख, दिख जाएगा। दोस्तों कोई भी अनाइसोट्रोपिक मिनरल पे अगर कंपोजिशन एन ए रिच रहा, सब में नहीं होता है, आप बोलोगे अल्बाइट में सर, अबाउट मैंने यहाँ पे दोस्तों बोला कि आप जो भी मिनरल फॉर्मेशन होते हैं ग्रेट डेप्थ में, वहाँ पे अगर एन ए रिच का मिनरल मिल रहा है, जैसे कि आप हॉर्नब्लेंड का ले लीजिए, वहाँ पे एन ए रिच रहता है दोस्तों, टर्मालिन का ले लीजिए, टर्मालिन एन ए रिच रहता है, तो वहाँ पे दोस्तों आपको प्लियोक्रोइज्म देखने को मिलेगा। अगर कोई भी N A rich mineral great depth में फॉर्मेशन हो रहा है तो वहाँ पे थोड़ा आपको प्लियोक्रोइज्म, ग्रेट टेम्परेचर में फॉर्मेशन हो रहा है तो वहाँ पे आपको प्लियोक्रोइज्म देखने को मिलेगा। N A rich, F rich mineral पे जनरली दोस्तों प्लियोक्रोइज्म होता है। ओके, ये ओनली 80% मिनरल पे काम करेगा और जो 20% मिनरल जैसे कि अल्बाइट में, अल्बाइट में भी एनए कंपोजिशन रहता है लेकिन प्लियोक्रोइज्म नहीं होता है। तो थोड़ा इसको थोड़ा चेक करना। अल्काली पायरोक्सिन जो होते हैं प्लियोक्रोइक होते हैं। हॉर्नब्लेंड में जिसमें भी एनए रहा है वो दोस्तों प्लियोक्रोइज्म हुआ है। हॉर्नब्लेंड मतलब कि एम्फीबोल ग्रुप का मिनरल। ओके, तो यही है दोस्तों। उसके बाद हमारा आता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। कोई भी मिनरल, कोई भी मिनरल अगर ग्रेट डेप्थ में दोस्तों बन रहा है, कोई भी मिनरल अगर ग्रेट डेप्थ में बन रहा है तो वो दोस्तों high refractive index. Mineral form in great depth, high R I, low R I, R I का मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। कोई भी मिनरल दोस्तों ग्रेट डेप्थ पे बन रहा है तो उसका हाई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा, great depth mineral, great depth. Okay, ये है लो डेप्थ, लो डेप्थ। तो दोस्तों यहाँ पे ग्रेट डेप्थ में जनरली कंपोजिशन क्या होता है, जो भी मिनरल ग्रेट डेप्थ में फॉर्मेशन होता है उसका कंपोजिशन एमजीएफई होता है। जिसका कंपोजिशन दोस्तों एमजीएफई, आप कोई भी मिनरल ले जाइए एमजीएफई उसका कंपोजिशन है तो दोस्तों हाई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिखाएगा। कोई भी मिनरल दोस्तों एस I L composition है, एस I L composition है, वो जनरली सालो डेप्थ में मिलता है तो लो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है। एग्जाम्पल आप ले जाइए क्वार्ट्ज, क्वार्ट्ज का दोस्तों लो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है। एग्जाम्पल आप ले लीजिए ओलिविन, ओलिविन, ओके, पायरोक्सिन, यहाँ पे क्वार्ट्ज ले लिए, फेल्सपार भी ले सकते हैं, फेल्सपार। दोस्तों जहाँ पे कंपोजिशन एमजीएफई रहता है और जो मिनरल ग्रेट डेप्थ में फॉर्मेशन होता है वहाँ पे दोस्तों रिफ्रैक्टिव इंडेक्स थोड़ा हाई ही रहता है दोस्तों। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या रहता है दोस्तों? हाई रहता है। लेकिन जो भी मिनरल सालो डेप्थ में फॉर्मेशन होता है, कंपोजिशन होता है एसआई, एल्यूमिनियम, ऑक्सीजन, ओके, तो ज्यादातर सिलिका रिच रहता है और दोस्तों जनरली लो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है। ये थोड़ा देख, देख लीजिएगा। ओके, कहीं पे भी अगर आपको कंपोजिशन दे दिया M G two S I O four, तो यहाँ पे एम जी रिच है दोस्तों, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा होगा। लेकिन कहीं पे कंपोजिशन दे दिया A L S I three O eight, तो दोस्तों यहाँ पे K L S I three O eight, तो दोस्तों यहाँ पे एम जी रिच है क्या नहीं है, तो दोस्तों सिलिका कंटेंट ज्यादा है, तो ये लो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिखाएगा दोस्तों। ओके, बस ये थोड़ा याद रखिएगा क्योंकि आपको 90% मिनरल पे सिलिका रिच ही देखने को मिलेगा, क्योंकि दुनिया में सबसे ज्यादा सिलिका रिच मिनरल यहाँ पे देखने को मिलता है अर्थ के क्रस्ट पे। उसके बाद दोस्तों रिलीफ, रिलीफ में भी सेम है दोस्तों। रिलीफ में भी कोई भी मिनरल पे दोस्तों, रिलीफ में कोई भी मिनरल पे अगर एम जी एफ ही ज्यादा मिल रहा है, ग्रेट डेप्थ से मिल रहा है, और कोई मिनरल दोस्तों सालो डेप्थ में मिल रहा है दोस्तों, जो ग्रेट डेप्थ पे मिल रहा है दोस्तों उसका हाई रिलीफ होगा, हाई रिलीफ होगा दोस्तों। जो सालो डेप्थ पे होगा दोस्तों लो रिलीफ होगा, लो रिलीफ होगा। ओके, जो ग्रेट डेप्थ पे मिलेगा वो जनरली एमजीएफ ही रीच होता है, हाई रिलीफ। और एक ट्रिक याद रखिए दोस्तों, refractive index is directly proportional to relief. High refractive index कहीं भी मिनरल पे आपको देखने को मिल रहा है, हाई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मतलब कि high relief. Okay, low refractive index इसका मतलब लो रिलीफ। ओके, तो दोस्तों कोई भी मिनरल ग्रेट डेप्थ पे मिल रहा है तो हाई रिलीफ दिखेगा दोस्तों। रिलीफ का मतलब आउटलाइन है, बॉर्डर आउटलाइन, मिनरल का बॉर्डर आउटलाइन कैसे फॉर्मेशन होता है। स्ट्रॉन्ग रिलीफ मतलब कि बहुत अच्छे से बॉर्डर आउटलाइन बन रहा है। अगर वीक रिलीफ मतलब जो भी mineral generally S I L rich होता है। एग्जाम्पल आप ले जाइए क्वार्ट्ज, ओके, फेल्सपार दोस्तों लो रिलीफ दिखेगा। ओलिविन, ओलिविन का एग्जाम्पल ले जाइए, पायरोक्सिन, आम्फीबोल, ये दोस्तों ग्रेट डेप्थ में जो मिनरल फॉर्मेशन होते हैं उनका दोस्तों जनरली हाई रिलीफ होता है। ओके, देन उसके आगे दोस्तों बाई रेफ्रिंजेस सेम प्रॉपर्टी दोस्तों, कोई भी मिनरल अगर ग्रेट डेप्थ पे मिल रहा है, कोई भी मिनरल अगर ग्रेट डेप्थ पे मिल रहा है, जैसे कि ये दोस्तों S I L shallow depth पे F E M G, great depth पे जो भी मिनरल ग्रेट डेप्थ पे मिल रहा है, ग्रेट डेप्थ पे जो भी मिलता है दोस्तों उसका कंपोजिशन क्या होता है, F E M G rich, okay, M G two S I O four, F E two S I O four, ऐसे मिनरल पे दोस्तों हाई बाई रेफ्रिंजेस देखने को मिलेगा, हाई बाई रेफ्रिंजेस आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और यहाँ पे कोई भी मिनरल पे अगर बहुत ही लो बहुत ही एस आई एल कंटेंट बहुत ही कम हो रहा है तो दोस्तों यहाँ पे आपको लो बायरेफ्रिंजेस देखने को मिलेगा। बायरेफ्रिंजेस तो बायरेफ्रिंजेस क्या होता है? This is the difference between refractive index of O ray and E ray. Slow ray और फास्ट रे के बीच में जो डिफरेंस होता है दोस्तों, उसको हम बायरेफ्रिंजेस बोलते हैं। जनरली जो भी मिनरल ग्रेट डेप्थ में फॉर्मेशन होते हैं, जिनका कंपोजिशन में एम जी एफ ई होता है, जैसे कि M G two S I O four, okay, और M G two S I two O six, ये दोस्तों पायरो ओलिविन पायरोक्सिन का कंपोजिशन है। तो ओलिविन पायरोक्सिन दोस्तों ग्रेट डेप्थ में फॉर्मेशन होते हैं, तो उनका बायरेफ्रिंजेस क्या होगा दोस्तों? वेरी हाई होगा। ओके, जो भी मिनरल दोस्तों सालो डेप्थ में फॉर्मेशन होते हैं, जैसे कि क्वार्ट्ज हो गया, फेल्सपार हो गया दोस्तों, इनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दोस्तों, सॉरी बायरेफ्रिंजेस दोस्तों क्या होगा? थोड़ा लो बायरेफ्रिंजेस, क्वार्ट्ज का zero point zero zero nine. Okay, तो दोस्तों यही थोड़ा याद रखिए। कुछ एक्सेप्शन भी है, जैसे कि आप काल्साइट का देख सकते हैं दोस्तों, काल्साइट का बायरेफ्रिंजेस थोड़ा बहुत ही ग्रेट है, लेकिन मैक्सिमम मिनरल, मैक्सिमम जो भी M G F E rich होते हैं उनका हाई बायरेफ्रिंजेस, और जो भी मिनरल्स एस आई एल भरा पड़ा होते हैं उन, उनमें दोस्तों वो क्या होते हैं, और दोस्तों लो बायरेफ्रिंजेस। ये थोड़ा ट्रिक याद रख लीजिएगा। ओके, देन दोस्तों इंटरफेरेंस कलर सेम है दोस्तों। अगर ग्रेट डेप्थ में जो मिनरल मिल रहा है एम जी एफ ई जिसका कंपोजिशन है, जैसे कि ओलिविन हो गया, पायरोक्सिन हो गया, ओके, जिनका भी एफ ई एम जी आपको कंपोजिशन में देखने को मिल रहा है उनका दोस्तों third order interference, third order interference, interference दोस्तों ओलिविन का थर्ड ऑर्डर, लेकिन उससे सालो डेप्थ में बनता है जनरली पायरोक्सिन। ओलिविन का दोस्तों जनरली थर्ड ऑर्डर है। ओके, ओलिविन का हमारा थर्ड ऑर्डर जो इंटरमीडिएट डेप्थ में मिलते हैं दोस्तों, तो ओलिविन दोस्तों सिलिका अनसैचुरेटेड रॉक है ओलिविन। ओके, उसके बाद दोस्तों पायरोक्सिन, पायरोक्सिन का सेकंड ऑर्डर हो जाता है, सेकंड ऑर्डर। लेकिन जो भी बहुत ही पूरा सालो डेप्थ में बनते हैं जो मिनरल दोस्तों, उनका जनरली फास्ट ऑर्डर होता है, फास्ट ऑर्डर इंटरफेरेंस होता है। तो क्या है दोस्तों, ग्रेट डेप्थ में जो भी मिनरल एम जी रिच रहता है और दोस्तों उसका जो इंटरफेरेंस कलर क्या रहता है दोस्तों, थर्ड ऑर्डर, और पायरोक्सिन का दोस्तों सेकंड ऑर्डर। ओके, जो फास्ट सालो डेप्थ में मिलता है दोस्तों उसका फास्ट ऑर्डर। आप ये याद रख लीजिए, मतलब कि हमारा बाउंस रिएक्शन सीरीज दोस्तों ऊपर में ओलिविन रहता है, नीचे में दोस्तों हमारा पायरोक्सिन रहता है, आम्फीबोल रहता है। दोस्तों ये थर्ड ऑर्डर वाला मिनरल है, ये थर्ड ऑर्डर, ये दोस्तों आपका सेकेंड ऑर्डर, और ये जो क्वार्ट्ज फेल्सर आप देख रहे हो यहाँ पे दोस्तों फास्ट ऑर्डर वाला मिनरल है, फास्ट ऑर्डर इंटरफेरेंस कलर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा दोस्तों। उसके बाद दोस्तों एक्सटेंशन, यहाँ पे एक्सटेंशन दोस्तों दो टाइप के एक्सटेंशन आपको देखने को मिलेगा। ओके, क्यूबिक पे जो एक्सटेंशन होता है, क्यूबिक मिनरल जो भी जितने भी होते हैं टोटल एक्सटेंशन हो जाता है दोस्तों, cubic mineral, isotropic mineral, total extinction हो जाता है। और दोस्तों जो मिनरल होते हैं हमारा ऑर्थोरोम्बिक, दोस्तों एक्सटेंशन एक्चुअली दो प्रकार के होते हैं, एक होता है स्ट्रेट एक्सटेंशन, क्यूबिक का तो पूरा डार्क हो जाता है एक्सटेंशन, और एक होता है दोस्तों ऑब्लिक और इंक्लाइंड एक्सटेंशन, ऑब्लिक और इंक्लाइंड एक्सटेंशन। दोस्तों जनरली स्ट्रेट एक्सटेंशन कौन सा मिनरल पे आपको देखने को मिलेगा कि orthorhombic, the mineral which crystallize in ortho, O R T H, orthorhombic, monoclinic and, थोड़ा गलत कर दिया, स्ट्रेट एक्सटेंशन का जो भी मिनरल होते हैं दोस्तों, एक्चुअली वो hexagonal, hexagonal, orthorhombic and tetragonal. दोस्तों जो भी mineral hexagonal system, tetragonal system और ऑर्थोरोम्बिक सिस्टम में क्रिस्टलाइज करते हैं उनका जनरली स्ट्रेट एक्सटेंशन होता है। हेक्सागोनल और टेट्रागोनल का बासल सेक्शन में आपको स्ट्रेट एक्सटेंशन देखने को मिलेगा। कोई भी मिनरल अगर आपका मोनोक्लिनिक सिस्टम में, मोनोक्लिनिक एंड ट्राइक्लिनिक सिस्टम में क्रिस्टलाइज कर रहा है, क्लिनिक सिस्टम में क्रिस्टलाइज कर रहा है दोस्तों, वो क्या करेंगे, ऑब्लिक एक्सटेंशन रहेंगे। तो एक्सटेंशन दो प्रकार के होते हैं। क्यूबिक में दोस्तों आपका टोटल एक्सटेंशन हो जाएगा, क्योंकि आइसोट्रोपिक जितने भी दुनिया में आइसोट्रोपिक मिनरल होते हैं क्रॉस निकोल प्रिज्म में आपको टोटल डार्कनेस देखने को मिलेगा। लेकिन दुनिया में जो दो प्रकार के एक्सटेंशन होते हैं, एक होता है स्ट्रेट एक्सटेंशन, दूसरा होता है ऑब्लिक एक्सटेंशन। जो स्ट्रेट एक्सटेंशन होते हैं generally hexagonal system, orthorhombic system और टेट्रागोनल सिस्टम में देखने को मिलेगा। ऑर्थोरोम्बिक के सारे सेक्शन में स्ट्रेट एक्सटेंशन देखेंगे, देख, लेकिन हेक्सागोनल और टेट्रागोनल सिस्टम का ओनली बासल सेक्शन में आपको स्ट्रेट एक्सटेंशन देखने को मिलेगा। और दोस्तों oblique extension generally monoclinic system और ट्राइक्लिनिक सिस्टम में आपको ऑब्लिक एक्सटेंशन देखने को मिलेगा दोस्तों, ट्राइक्लिनिक एंड मोनोक्लिनिक सिस्टम में। बस यही है दोस्तों हमारा एक्सटेंशन वाला टॉपिक। उसके बाद दोस्तों आइसोट्रॉपी, क्यूबिक का जो मिनरल होता है, जो भी मिनरल क्यूबिक सिस्टम में क्रिस्टलाइज करता है वो दोस्तों आइसोट्रोपिक मिनरल होता है, आइसोट्रोपिक। ओके, दुनिया में जितने भी क्यूबिक सिस्टम में मिनरल क्रिस्टलाइज करता है वो एक्चुअली आइसोट्रोपिक होता है। और दोस्तों जो भी मिनरल क्यूबिक के अलावा और दूसरे किसी भी सिस्टम में क्रिस्टलाइज करता है उसको अन-, हम अनआइसोट्रोपिक बोलते हैं। क्यूबिक आइसोट्रोपिक होता है और अनआइसोट्रोपिक क्या है दोस्तों, अनआइसोट्रोपिक जनरली आपको हेक्सागोनल मिनरल हो गया, मोनोक्लिनिक, ट्राइक्लिनिक और क्या है दोस्तों आपका ऑर्थोरोम्बिक।
एंड आपका हेक्सागोनल एंड टेट्रागोनल टेट्रागोनल। दोस्तों ये सभी मिनरल क्या है होते हैं? अनाइसोट्रोपिक। कोई भी सिस्टम, कोई भी मिनरल अगर हेक्सागोनल पे क्रिस्टलाइज कर रहा है, मोनोक्लिनिक में क्रिस्टलाइज कर रहा है, ट्राइक्लिनिक में क्रिस्टलाइज कर रहा है, ऑर्थोरोम्बिक और टेट्रागोनल में क्रिस्टलाइज कर रहा है, सभी मिनरल को हम अनाइसोट्रोपिक मिनरल बोलते हैं दोस्तों। और ये सब आइसो, आइसोट्रोपिक मिनरल मतलब कि जो भी मिनरल क्यूबिक सिस्टम में क्रिस्टलाइज कर रहा है। एग्जाम्पल आप गैलेना ले, ले, ले जाइए, गैलेना, गार्नेट, ये सब दोस्तों क्यूबिक सिस्टम के लिए। हेक्सागोनल मतलब आप बेरिल ले जाइए, मोनोक्लिनिक मतलब आप बाराइट ले ले, मतलब, मतलब कि मोनोक्लिनिक मतलब आप जिप्सम ले जाइए, बाराइट आपका ऑर्थोरोम्बिक है, ट्राइक्लिनिक मतलब आल्चिनाइट ले जाइए, माइक्रोक्लाइन ले जाइए, प्लाजोक्लेज ग्रुप ऑफ मिनरल ले जाइए, टेट्रागोनल मतलब आपका जिरकॉन ले जाइए। ओके, ये सभी दोस्तों अनाइसोट्रोपिक मिनरल के अंदर ही आते हैं। ये ओनली क्यूबिक मिनरल आपको आइसोट्रोपिक यहाँ पे बोला जाता है। तो यही है दोस्तों हमारा आज का टॉपिक। तो चलिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पे क्या बताया दोस्तों, पहले प्लियोकोरिज्म से स्टार्ट करता हूँ। प्लियोकोरिज्म दोस्तों सभी अनाइसोट्रोपिक मिनरल में आपको प्लियोकोरिज्म देखने को मिलेगा, लेकिन कहीं पे वीक हो जाता है, कहीं पे स्ट्रॉन्ग। स्ट्रॉन्ग प्लियोकोरिज्म जहाँ पे दोस्तों एन ए प्रेजेंट रहते हैं और आपका एफ ई प्रेजेंट रहते हैं दोस्तों जनरली वहाँ पे, लेकिन आपको थोड़ा वीकली प्लियोकोरिज्म अगर कहीं कभी-कभी एमजी मतलब कि ओलिविन मिनरल पे दिख जाता है, ओके, उसको कोई कोई लिख देते हैं नो प्लियोकोरिज्म, चलो चलता है, लेकिन आपको थोड़ा मेंशन भी करना है कि दोस्तों वीकली प्लियोकोरिज्म है, जैसे कि ओलिविन का आपका हो गया फोस्टेराइट, वीकली प्लियोकोरिज्म दिखाता है, वहाँ पे थोड़ा बहुत कलर चेंजेस होते हैं। ओके, फाइलाइट वहाँ पे भी दोस्तों आपको थोड़ा वीकली प्लियोकोरिज्म देख, देखने को मिलेगा, फाइलाइट में थोड़ा अच्छे से देखने को मिलेगा। लेकिन दुनिया में जितने भी अनाइसोट्रोपिक मिनरल होते हैं, क्योंकि उसको हम स्टेज पे रोटेट करेंगे तो कलर ऑब्वियसली चेंज होता है, भले ही हमें पता ना चले, लेकिन स्टेज पे तो कलर चेंज होता है ना। तो जहां पे हम स्ट्रॉन्ग देखते हैं, कहाँ पे स्ट्रॉन्ग देखते हैं दोस्तों, जिस मिनरल पे एनए रिच होता है, जिस मिनरल पे हमारा एनए रिच कंटेंट ज़्यादा रहता है, जैसे कि अल्काली पायरोक्सिन हो, हो गया, अल्काली एम्फीबोल हो गया और हॉर्नब्लेंड हो गया, तो वहाँ पे दोस्तों प्लियोकोरिज्म आपको देखने को मिलेगा, लेकिन ये सब जगह नहीं होता है। ओके, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो भी मिनरल ग्रेट डेप्थ पे फॉर्मेशन हो रहा है, like F E M G rich mineral होता है, high refractive index, S I L rich mineral होता है, लो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। रिलीफ भी सेम, एस आई एल दोस्तों लो रिलीफ जो ग्रेट डेप्थ में बनता है, जो F E M G, F E M G great depth में बनता है तो हाई रिलीफ होता है दोस्तों, और जो एस आई एल दोस्तों सालो डेप्थ में बनता है दोस्तों लो रिलीफ होता है। ओके, उसके बाद दोस्तों बायरेफ्रिंजेंस सेम कॉन्सेप्ट, जो भी मिनरल ग्रेट डेप्थ पे फॉर्मेशन होता है तो उसका दोस्तों हाई बायरेफ्रिंजेंस होता है, जो भी मिनरल सालो डेप्थ में फॉर्मेशन होता है, सालो डेप्थ मतलब कैसे पहचानेंगे, जिसका भी एस आई एल कंपोनेंट दोस्तों ज़्यादा ही होगा। ओके, वो दोस्तों बायरेफ्रिंजेंस लो होता है उसका। ओके, जो ग्रेट डेप्थ में बनता है उसका हाई होता है। तो इंटरफेरेंस कलर जो भी मिनरल ग्रेट डेप्थ पे फॉर्मेशन होता है लाइक ओलिविन, ओके ओलिविन तो थर्ड ऑर्डर। जो मिनरल मॉडरेट डेप्थ में फॉर्मेशन होता है, जैसे कि पायरोक्सिन, एम्फीबोल, ओके, इसका सेकंड ऑर्डर इंटरफेरेंस। जो दोस्तों बहुत ही सालो डेप्थ में फॉर्मेशन होता है उसका दोस्तों फर्स्ट ऑर्डर, जैसे ही quartz feldspar, okay, olivine third order, ये बीच में आप पायरोक्सिन हॉर्नब्लेंड लिख लीजिए, ये सेकंड ऑर्डर पे क्रिस्टलाइज करता है, सेकंड ऑर्डर इंटरफेरेंस कलर दिखाता है दोस्तों। एक्सटेंशन दोस्तों जो भी मिनरल आपका ऑर्थोरोहम्बिक मिनरल पे क्रिस्टलाइज करेंगे, आपका हेक्सागोनल सिस्टम में क्रिस्टलाइज करेंगे और टेट्रागोनल सिस्टम में क्रिस्टलाइज करेंगे, उनका दोस्तों हमारा स्ट्रेट एक्सटेंशन होता है, स्ट्रेट एक्सटेंशन होता है। लेकिन जो भी मिनरल मोनोक्लिनिक सिस्टम और या ट्राइक्लिनिक सिस्टम में क्रिस्टलाइज करते हैं दोस्तों, उनका ऑब्लिक एक्सटेंशन होता है। ओके, बस यही है दोस्तों, isotropic cubic mineral are isotropic, other mineral are anisotropic. Okay, बस यही था दोस्तों, मतलब शॉर्टकट ट्रिक थोड़ा याद रख लीजिएगा।